बिहार में मौसम के बढ़ते तापमान के बीच सियासी पारा भी चरम पर है, जहां एक तरफ खुद को BJP का हनुमान बताने वाले चिराग पासवान की पार्टी से दूरियां बढ़ रही है, वहीं दूसरी तरफ वो राजद के करीब आ रहे हैं और इसमें उन्हें tejashwi yadav का भरपूर साथ मिल रहा है। चिराग के हर कदम पर तेजस्वी साथ खड़े नजर आ रहे हैं, चाहे एलजेपी में टूट का समय रहा हो या फिर रामविलास पासवान के 12 जनपथ स्थित बंगले को खाली कराने का मुद्दा। इस तरह से बिहार में चिराग तेजस्वी के बीच नए सियासी समीकरण बनने के भी संकेत मिल रहे हैं। बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर अपना बगावती तेवर दिखाते हुए चिराग पासवान ने बिहार चुनाव के दौरान एनडीए का साथ तो छोड़ा, लेकिन BJP से बगावत नहीं की। खुद को पीएम मोदी का हनुमान बताने वाले चिराग पासवान इन दिनों काफी नर्वस दिखाई दे रहे हैं। वहीं आरजेडी नेता tejashwi yadav 2020 के चुनाव के बाद अपनी सियासी समीकरण को दुरुस्त करने में जुटे हैं, जिसके लिए वो तमाम जतन कर रहे हैं। ऐसे में तेजस्वी पूरी तरह से चिराग के साथ खड़े होकर सियासी संदेश देने का काम कर रहे हैं, साथ ही उन्हें साधने की कवायद भी कर रहे हैं। मालूम हो कि तेजस्वी की नज़र बिहार के अगले विधानसभा चुनाव से पहले 2024 के लोकसभा चुनाव पर है, जिसके लिए वो तमाम कवायद करने में जुटे हैं ताकि BJP जदयू का मुकाबला कर सके। केंद्र की मोदी सरकार के तरफ से रामविलास पासवान के बंगले को खाली कराने के विरोध और चिराग के समर्थन में तेजस्वी खड़े दिखाई दे रहे हैं। इतना ही नहीं, तेजस्वी ने अपने दूत और दलित नेता श्याम रजक को भी चिराग के पास भेजा और करीब 30 मिनट तक बंद कमरे में दोनों की बातचीत हुई। माना जा रहा है कि चिराग के बहाने तेजस्वी बिहार के दलित वोटों को साधने की कवायद में है। इधर तेजस्वी ने बंगले खाली कराने का वीडियो शेयर करते हुए लिखा, ताउम्र वंचितों के हितैषी और पैरोकार रहे रामविलास पासवान जी का दिल्ली स्थित आवास खाली कराने गई केंद्र सरकार की टीम ने भारत रत्न बाबा साहब अंबेडकर की मूर्ति और पद्म भूषण पासवान जी की तस्वीर को आपत्तिजनक तरीके से सड़क पर फेंका। संविधान और दलित वर्ग का अपमान करने का कृत्य किया है। वहीं चिराग पासवान से मिलने के बाद आरजेडी नेता श्याम रजक ने कहा कि रामविलास पासवान की प्रतिमा पर पैर रखकर जिस तरह बर्बरतापूर्ण रवैया अपनाया गया है, उससे हम लोग को दुख पहुंचा है। हालांकि जब उनसे चिराग से मिलने के कारण को पूछा गया तो उन्होंने चुप्पी साध ली। इतना ही कहा कि जो भी हुआ है BJP के इशारे पर हुआ है। दिल्ली में BJP की सरकार है, इस बात को चिराग पासवान भी समझ रहे हैं। साथ ही आरजेडी नेता ने ये ज़रूर कह दिया कि आगामी लोकसभा चुनाव में वो एक साथ मिलकर पूरी तैयारी के साथ एनडीए को हराने का काम करेंगे। इससे साफ है कि आरजेडी 2024 के चुनाव के लिए सियासी समीकरण बनाने में जुट गई है।
वहीं इस मुलाकात पर चिराग पासवान ने कहा कि हर मुलाकात के राजनीतिक मायने नहीं निकाले जाने चाहिए। श्याम रजक जी के साथ हमारे पुराने संबंध हैं। उन्होंने कहा कि केंद्र में जो मंत्री बैठे हैं चाचा पारस जी, वो उसी सरकार में हैं जिस सरकार ने मेरे पिताजी की तस्वीरों को फेंका, पांव तले रौंदा। चिराग ने कहा कि इस तरह के अपमान के बाद मंत्री पद के लालच में चाचा पशुपति पारस चुप हैं, जबकि तेजस्वी से लेकर मांझी तक जी ने दुख जताया है। उन्होंने कहा कि पासवान समाज को ये देखना चाहिए कि रामविलास पासवान के साथ ऐसे सलूक पर चाचा पारस का ऐसे चुप रहना क्या ठीक है। वहीं इन सब के बीच चिराग पासवान का बीते दिनों एक ऑडियो भी वायरल हुआ, जिसमें वो वैशाली के किसी कार्यकर्ता से बात कर रहे थे। इसमें वो इशारों इशारों में वैशाली से आरजेडी उम्मीदवार सुबोध राय को समर्थन देने की बात कह रहे थे। यानी देखा जाए तो तेजस्वी और चिराग दोनों खेमों की तरफ से एक ही कदम बढ़ाए जा रहे हैं, लेकिन अभी खुलकर हाथ नहीं मिला रहे हैं। बता दें कि अभी से कुछ महीने पहले चाचा पशुपति पारस और भतीजे चिराग पासवान के बीच हुई अनबन और पार्टी में टूट के बाद जब आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से सवाल किया गया था कि क्या तेजस्वी और चिराग का गठबंधन होगा, इस पर लालू यादव ने साफ कहा था कि हमारे लिए तो एलजेपी के नेता चिराग पासवान ही रहेंगे। लालू यादव ने यह भी कहा था कि वो चाहते हैं कि उनके बेटे tejashwi yadav और लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के अध्यक्ष चिराग पासवान बिहार में गठबंधन करें। वो चाहते हैं कि दोनों एक साथ दिखाई दें। ऐसे में एलजेपी में टूट और बंगला खाली होने के बाद चिराग पासवान और BJP के साथ भविष्य में दोस्ती की उम्मीदें लगभग खत्म होती दिख रही हैं। इसी की वजह यह भी है कि BJP ने एलजेपी का नेता चिराग को मानने के बजाय पशुपति पारस को माना है और केंद्र में उन्हें मंत्री बनाया है। इसके बाद 12 जनपद बंगला खाली करा लिया गया है, जिसे रामविलास पासवान स्मारक बनाने की मांग चिराग पासवान कर चुके हैं। इन तमाम घटनाक्रमों के बीच चिराग पासवान ने जिस तरह का रुख अपनाया है और जिस तरह से tejashwi yadav और उनके बीच में दोस्ती बढ़ती दिख रही है, ये आने वाले दिनों में बिहार की राजनीति में नई समीकरण का उदाहरण भी बन सकती है। बाकी इस खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इसके साथ ही देश दुनिया के और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आप हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और फॉलो करें।